तो गाइस आपने पिछली वीडियो में देखा, आपने बहुत ज़्यादा प्यार दिया हमें, तो हमने आपके लिए नेक्स्ट पार्ट लेके आ चुका है और हम आपको फिर से amazing features and tips and tricks बताने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, काफ़ी कमाल की Tips And Tricks मैं इस वीडियो में लेके आया हूँ। अब देखो अगले फीचर्स के लिए यहाँ पर आपको फिर से सेटिंग में ही जाना है और सेटिंग में जाने के बाद में शॉर्टकट पर एक्सेसिबिलिटी पर जाएंगे आप तो फ्लैश नोटिफिकेशन का एक ऑप्शन है। यदि आप इसे इनेबल कर लेते हैं तो आपकी कोई नोटिफिकेशन आएगी तो यहाँ पर फ्लैश लाइट इनेबल होगी, मतलब जलेगी, तो आपको पता चल जाएगा कि कोई कॉल आ रही है। अगली फीचर्स के लिए आपको वापस से आना है एक्सेसिबिलिटी में और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलते हैं एक्सेसिबिलिटी मेन्यू वाले। आप इसे यदि अलाउ कर देते हैं, चालू कर देते हैं, इनेबल कर देते हैं तो यहाँ पर एक आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आप साइड में देख सकते हैं, इतने सारे ऑप्शन यहाँ से खुल के आ जाते हैं। एक अब देखो अगली फीचर्स के लिए आपको फिर से म्यूजिक वाले एक ऑप्शन है, इसमें आप आइएगा और यहाँ से म्यूजिक का ऑप्शन मिल जाता है। अब देखेंगे ऊपर एक आपको डायनेमिक आइलैंड जैसे कि आपको देखने को मिलता है, जैसे कि आईफोन में कोई आया था ना, वैसे आपको यहाँ पर आपको सेटिंग में ही मिल जाता है। अब देखो ये काफ़ी कमाल का फीचर्स है, जैसे कि आईफोन में मिलता था वैसे ही आपको यहाँ पर मिल जाता है। अब गाइस यहाँ पर आपको इसके लिए एक एप्लीकेशन डाउनलोड करने की ज़रूरत पड़ती है, जैसे कि डायनेमिक स्पोर्ट करके इसका नाम है और मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप इसे आप एडजस्ट कर सकते हैं नीचे, आ, आ, जो भी आपको एप्लीकेशन वगैरह में इसे इनेबल करना चाहते हैं आप इसे एडजस्ट कर लीजिएगा, बाकी इसका काम हो जाएगा। आप इसे चालू कर सकते हैं, इनेबल कर सकते हैं। बाकी और बहुत सारे पोजीशन वगैरह भी यहाँ से आप सेट कर सकते हैं, राइट लेफ्ट कर सकते हैं, आप इसे छोटा बड़ा कर सकते हैं, आप अपने हिसाब से इसे सेट कर सकते हैं। आप जितना बड़ा करना चाहते हैं डायनेमिक आइलैंड को आप सेट कर सकते हैं। अगली फीचर्स के लिए आपको स्टेटस बार में जाना है और स्टेटस बार में जाने के बाद में आपको एक ऑप्शन मिलता है जो कि काफ़ी कमाल का यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ से आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। किसी, किसी चीज़ की आपको पर्टिकुलर यहाँ पर लेना चाहते हैं, आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं, उतनी बस स्क्रीन रिकॉर्डिंग हो तो यहाँ से आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। यूट्यूब वगैरह में आप, वीडियो बनाते हैं तो ये काफ़ी कमाल का फीचर्स है आपके लिए स्क्रीनशॉट वाला। आप जितनी भी स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं जितनी जगह में उतनी जगह में आप स्क्रीनशॉट वगैरह ले सकते हैं। तो ये Vivo के साइड से एक काफ़ी कमाल का फीचर्स आ जाता है और इसमें सेव वगैरह का भी एक ऑप्शन आता है, जैसे कि आप देख सकते हैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं इस तरह से स्क्रीन रिकॉर्डिंग हो जाती है। तो ये काफ़ी कमाल का फीचर्स था। अगले फीचर्स के लिए आपको फिर से स्टेटस बार में ही आना है और यहाँ पर आप देखेंगे आप एक साथ में वाईफाई भी ले सकते हैं और हॉटस्पॉट्स भी आप किसी को दे सकते हैं। जैसे कि आपने वाईफाई किसी कनेक्ट करके रखा है, अब आपको किसी को हॉटस्पॉट देना है अपना, किसी को और को कनेक्ट करना है, तो आप यहाँ से दोनों को एक साथ यूज कर सकते हैं। अब देखो यहाँ पर आपको एक और अगला फीचर्स मिल जाता है जो कि do not disturb वाला है। यदि आप कोचिंग वगैरह में हैं या फिर कोई काम कर रहे हैं और do not disturb आप नहीं चाहते कोई आपको डिस्टर्ब करे, तो यहाँ से आप do not disturb पर क्लिक कर लेते हैं तो कोई कॉल वगैरह नोटिफिकेशन वगैरह साइलेंट वाइब्रेशन भी नहीं होने वाला है ये। अब अगले फीचर्स के लिए आपको फिर से सेटिंग में शॉर्टकट एक्सेसिबिलिटी पे चले जाना है और यहाँ पर आप देखेंगे ये एक ऑप्शन मिल जाता है सेलेक्ट टू स्पीक वाला। जैसे कि आप कोई टेक्स्ट वगैरह सेलेक्ट करते हैं, जैसे कि आपसे इंग्लिश वगैरह थोड़ी कम आती है, तो ये फीचर्स आपके काफ़ी कमाल का है। जैसे कि आप इसे सब इनेबल कर लीजिएगा।
और आप देखेंगे कोई भी सेटिंग, आप कोई भी टेक्स्ट को स्कैन करेंगे यहाँ से, जैसे कि मैं आपको एग्जांपल दिखा देता हूँ यहाँ से। अब देखो कोई भी सिलेक्ट करेंगे आप यहाँ से पिक कर लेंगे तो ये ऑटोमेटिकली बोल के बताने वाला है कि ये क्या लिखा है करके। यहाँ से आप कोई भी सिलेक्ट कर लेंगे तो ये बोल के बताएगा कि सुन सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से मैंने आपको बताया। अब अगले फीचर्स के लिए आपको यहाँ पर नीचे ही आना है। नीचे आने के बाद में आपको एक्स्ट्रा डिम वाला एक ऑप्शन मिल जाता है। यदि आप नाइट वगैरह में यूज़ कर रहे हैं अपने फ़ोन को तो ये कम से कम अपने फ़ोन की ब्राइटनेस को कम कर देता है रात में यूज करने के लिए। अब अगले फीचर्स के लिए फिर से आप नीचे आइएगा और यहाँ पर सिस्टम कंट्रोल वाला एक ऑप्शन है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब पावर बटन एंड कॉल वाला एक ऑप्शन है। यदि आपकी कोई कॉलिंग आती है और आप पावर बटन को प्रेस कर देते हैं तो आपका जो फ़ोन है क्लोज का कट जाएगा, मतलब कि बंद हो जाएगा। अब देखो अगले फीचर्स के लिए आपको फिर से डिजिटल वॉल्यूम वाला एक फीचर्स मिल जाता है सेटिंग में जाने के बाद में। तो यहाँ पर आप देखेंगे आपने कितनी देर तक कोई एप्लीकेशन यूज किया है वो सारा कुछ यहाँ से आप पता कर सकते हैं। क्रोम को कितनी देर यूज़ किया है हमने, सेटिंग को कितनी देर यूज़ किया है, वो सारा आप यहाँ पर चालू कर सकते हैं, देख सकते हैं कितनी देर कौन सा एप्लीकेशन यूज़ किया है। यहाँ से आप रिस्ट्रिक्शन वगैरह भी डाल सकते हैं, मतलब कोई एप्लीकेशन आधा घंटा चलेगा या पंद्रह मिनट चलेगा, इसके बाद में वो एप्लीकेशन ओपन नहीं होने वाला है। जैसे कि कोई पबजी वगैरह ज़्यादा खेलता है, फ्री फायर, तो आप यहाँ से उसमें टाइमिंग लगा सकते हैं कि पंद्रह मिनट के बाद में ये ऑटोमेटिकली आपका एप्लीकेशन बंद हो जाए करके आधा घंटा एक घंटा आप यहाँ से टाइमिंग लगा सकते हैं। इसके बाद में वो एप्लीकेशन नहीं होने वाला है। इससे कि आपका जो टाइम है वो भी बचेगा, आपकी जो लत लगी हुई है किसी एप्लीकेशन को ज़्यादा यूज करने की, वो यहाँ से आप बंद कर सकते हैं, छोड़ सकते हैं। अब अगले फीचर्स के लिए फिर से आपको सिस्टम में जाना है। सिस्टम सेटिंग, सिस्टम नेविगेशन वाले एक ऑप्शन मिल जाता है, इसमें आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे नीचे जो बटन वाले आपको ऑप्शन मिलते हैं, इसे आप बंद कर लेते हैं तो आपका जो जेस्चर है वो चालू हो जाता है। यहाँ से देख सकते हैं आप राइट स्वाइप करेंगे तो बैक हो जाएगा। आप यहाँ से होम बटन को ऐसा प्रेस करके रखेंगे तो आपका जो मेन्यू बटन होती है वो प्रीवियस बटन आ जाती है यहाँ से। अब देखो अगले फीचर्स के लिए फिर से आपको यहाँ पर सेटिंग में ही जाना है, स्टेटस बार में ऊपर साइड में, और स्टेटस बार में आप देखेंगे आप यहाँ से कुछ भी चीज़ और यहाँ पर लाना चाहते हैं, जैसे कि डाटा सेवर या फिर बहुत सारे आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाते हैं। इनको आप फोकस मोड जैसे कि मैंने लाया हुआ है यहाँ से, फोकस मोड को यदि आप इनेबल कर लेते हैं, कोई एप्लीकेशन को आप फोकस मोड में लगा लेते हैं तो वो एप्लीकेशन फोकस में आ जाता है। मतलब कि गाइस उस वाले एप्लीकेशन को आप इनेबल नहीं कर सकते हैं जिस वाले एप्लीकेशन को यहाँ से आपने चालू कर दिया फोकस मोड के बाद में। आज जैसे कि आप फ्री फायर को कर देंगे फोकस मोड में इनेबल तो वो एप्लीकेशन ऑन ही नहीं होने वाला है, या फिर यूट्यूब को आप फोकस मोड में डाल देते हैं तो वो ऑन नहीं होगा यहाँ से जब तक आप उसे डिसेबल ना करें। अब फिर से आपको स्टेटस बार में ये एक ऑप्शन मिल जाता है, जैसे कि आप देख सकते हैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग वाला ऑप्शन। अब यहाँ पर आप हाई क्वालिटी में भी कर सकते हैं आपकी पिक्चर को, या फिर लो क्वालिटी में कर सकते हैं, आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिएगा। अगले फीचर्स के लिए आपको फिर से सेटिंग में आना है और साउंड वाला एक ऑप्शन है, आपको यहाँ पर क्लिक कर लेना है, वाइब्रेशन फॉर कॉलिंग वाला। अब यहाँ पर आप देखेंगे ऑलवेज वाइब्रेट कर देते हैं आप, तो आपकी कॉलिंग आएगी, कोई रिंगटोन बजेगी तो उसके साथ में ही वाइब्रेट आपका फ़ोन होने वाला है।
अब यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं साउंड वाले, जैसे कि आपको बैक बटन प्रेस करते हैं तो साउंड आता है, या फिर चार्जिंग में लगाते हैं तो वहाँ साउंड आता है, वो आप यहाँ से इनेबल डिसेबल कर सकते हैं, या फिर कीबोर्ड में आप टाइपिंग वगैरह करते हैं तो वो भी यहाँ से आप सेट कर सकते हैं कि वाइब्रेट होना है या नहीं होना है, वो सारा कुछ आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। अब ऐप वाला ऑप्शन है, आप ऐप पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि ऑल पर क्लिक करेंगे आप तो इतने सारे आपको ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कैमरे कोई भी नोटिफिकेशन आती है तो ये वाइब्रेट होगा या नहीं होगा, नोटिफिकेशन चाहिए आपको या नहीं चाहिए, यहाँ से आप डिसेबल कर देंगे तो आपको क्रोम की कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आएगी। तो गाइस आज का ये था हमारा Vivo Y02। I hope कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लीजिएगा।